Good evening. Latest update और एक अच्छी खबर यह है कि भारत में आईफोन 11 का प्रोडक्शन शुरू हो गया है और इससे मोबाइल फ़ोन्स की कीमतें कम हो सकती हैं। अमेरिकी कंपनी एप्पल ने भारत में अपने latest flagship series series iPhone 11 की मैन्युफैक्चरिंग शुरू कर दी है। आईफोन 11 को चेन्नई के पास फॉक्सकॉन के प्लांट में बनाया जा रहा है। आने वाले समय में एप्पल भारत में प्रोडक्शन बढ़ाएगा, लेकिन ये कई चरणों में किया जाएगा। साथ ही साथ कंपनी आने वाले समय में भारत में आईफोन 11 बनाकर दूसरे देशों में एक्सपोर्ट भी कर सकती है। हालाँकि ये पहला मौका नहीं है जब एप्पल भारत में आईफोन बना रही है। इसके पहले भी कंपनी ने कुछ मॉडल भारत में असेंबल किए हैं, लेकिन पहली बार कंपनी ने फ्लैगशिप सीरीज को भारत में बनाने का काम शुरू किया है। भारत में आईफोन प्रोडक्शन से यहाँ आईफोन सस्ते हो सकते हैं, क्योंकि लोकल मेकिंग की वजह से कंपनी 22 परसेंट तक इंपोर्ट टैक्स बचा सकती है और आईफोन 11 को भारत में कुछ कम कीमत पर भी बेच सकती है। इसके संबंध में commerce and industry minister Piyush Goyal ने एक ट्वीट करके लिखा है कि MAKE IN INDIA के लिए ये महत्वपूर्ण बूस्ट है। एप्पल ने भारत में आईफोन 11 बनाना शुरू कर दिया है और पहली बार एप्पल भारत में top of the line model बना रहा है। बात करें अगर चीनी मोबाइल्स की, तो भारतीय बाजार में चीनी स्मार्टफोन ब्रांड की हिस्सेदारी अप्रैल जून तिमाही में घटकर बहत्तर प्रतिशत रह गई है, जबकि पहले इसकी इक्यासी प्रतिशत थी। इसकी वजह रही है देश में चीन विरोधी धारणा का मजबूत होना और सरकार द्वारा चीन के खिलाफ कड़े कदम उठाना, साथ ही साथ 50 से ज़्यादा चीनी ऐप पर प्रतिबंध लगाना और चीन से आयात होने वाले सामान की सीमा पर अधिक जांच वगैरह इसके कारण रहे हैं। आप अच्छी तरह जानते हैं कि गलवान घाटी की घटना में 20 भारतीय जवान शहीद हो गए थे और ऐसे ही अगर MAKE IN INDIA को बढ़ावा मिलता रहा तो एक दिन वो आएगा कि चाइनीज़ मोबाइल्स बिल्कुल ही जो है वो आउट ऑफ पिक्चर हो जाएंगे। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी मिल जाए, और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिलती रहें। Okay, thank you.